आज हम जानेंगे कुछ एक ऐसे सपनों के बारे में जिनको देखना अशुभ माना गया है। अक्सर हम सपनों में कभी कुछ अच्छा तो कभी कुछ बुरा देखते हैं। हमारी धार्मिक पुस्तकों में सपने को विशेष महत्व दिया गया है और ये माना गया है कि सपने हमें भविष्य के लिए सचेत करते हैं। तो इसी क्रम में आज हम ऐसे पांच सपनों के बारे में जानेंगे जो भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में संकेत करते हैं। जो भी व्यक्ति इन पांच सपनों को देखता है उसे सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि उसका शत्रु उसके लिए कुछ बुरा करने की प्लानिंग कर रहा है। तो अब जानते हैं उन स्वप्नों के बारे में। पहला स्वप्न, जब आप रात में गहरी नींद में सो रहे हो और अचानक ये महसूस हो कि कोई आपका गला दबा रहा है तो उस समय सावधान हो जाना चाहिए। ये सपना इस ओर इंगित करता है कि कोई शत्रु आपके लिए कुछ बुरा सोच रहा है। दूसरा स्वप्न, अगर आपको सपने में ये दिखाई देता है कि आप पानी में डूब रहे हैं और लाख कोशिश करने के बावजूद भी आप पानी से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, तो ये सपना ये संकेत देता है कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपको नापसंद करता है और वो आपका कुछ बुरा करने की सोच रहा है। तीसरा स्वप्न, अगर कोई सपने में अपने हाथ पैरों को बंधा हुआ देखे तो ऐसे सपने को भी बुरा माना जाता है। इस तरह के सपने का मतलब होता है कि आगे चलकर उसे कोई गंभीर बीमारी हो सकती है। चौथा स्वप्न, अगर सपने में किसी को भूत प्रेत दिखाई देता है तो ये भी अच्छा संकेत नहीं है। कहते हैं कि जब घर के देवी देवता नाराज हो जाते हैं और बुरी शक्तियां घर में प्रवेश कर जाती हैं, तब इस प्रकार के सपने किसी व्यक्ति को सचेत करने के लिए दिखाई देते हैं कि घर की शुद्धि करवाई जाए। पांचवा स्वप्न, अगर सपने में किसी को दिखाई देता है कि कोई अनजान जगह पर गया हुआ है और इस स्थान के बारे में उसे कुछ भी पता नहीं है और वहाँ से बाहर जाने का वो खूब प्रयत्न कर रहा है पर निकल नहीं पा रहा है, तो ये भी भविष्य के बारे में सचेत करता है। इसका मतलब ये है कि उस व्यक्ति का कोई खास उससे दूर जाने वाला है। तो ये पांच तरह के स्वप्न कुछ अशुभ होने का संकेत देते हैं, इसलिए सावधान हो जाना चाहिए। क्या आप सपनों में विश्वास करते हैं? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।